चैप्टर थ्री दा फर्स्ट फॉर्मर्स एंड हैडर्स तो जो पहले फॉर्मर्स थे और जो खुदाई करते थे हम उनके बारे में पढ़ेंगे मिस्ट्री सम्धिंग दा रिमेंस अनेक्स्प्लेंड जो कुछ अलग होता है रिवोल्योशन और ड्रेमेक्टिक फॉर रीचिंग चेंज यानि कि जो चेंज होता है एक क्रांती आती है अचानक से डोमेस्टिकेट टैमिंग एनिमल एंड कीपिंग इट्स आ पेट और फॉर्म फॉर्म प्रोडेक्ट जो घर से बना जो घरेलू प्रोडेक्ट होते हैं क्राफ्टमें जिनकी इस्किल अच्छी होती है जो आर्ट में एक्सपोर्ट होती है नियू लिथिक एज एज आँट 10 थाजन एज एज और एंड एंसेंटर्स प्रोग्रेश्ड तो दा नियू लिथिक एज और नियू स्टोन एज मैंस लाइफ चेंज़ इन दिस पीरियर due to few major achievements like beginning of agriculture, the invention of the wheel and making of pottery. मतलब, हजार एर पहले लोगों की लाइफ में चेंज आने लगा क्योंकि उस टेम पी अग्रीकल्चर की शुरुवात थी. सबसे पहले आपने देखा था कि वो स्टोन के और जार बनाते थे. इस स्टोन वर मच शार्प एंड वेटर पॉलिजड वो बहुत शार्प होते थे और पॉलिज करते थे. तो उसे हम नियोलिथिक बोलते हैं. अट बुर्जा होम एंड गुल्फ कारल इन जम्बो एंड कास्मीर चिर्ण इन बिहार पिकली हाल एंड मास्की इन करनाट का. मोस्ट लिए कहां पाए गए हैं जम्बो एंड कास्मीर में चिर्ण इन बिहार के पिकली हाल और करनाट का के मास्की इन पाए गए हैं. ठीक है। Community Life Now the Neolithic men lived in a major organized and settled community. Still there were no concept provide ownership of land. The group lived in harmony and practiced social equality. Most probably the oldest or the strongest member of the group was met the leader who was supposed to coordinate the all activity of the group. तो क्या करते थे लोग बाग? ग्रूप में चलते थे और एक दूसरे से वो प्रॉपर बात करते थे और वो बात करना उस टाइम पर सीख रहे थे.